हाँ तो Bhaisahab क्या हाल चाल, Jai Shri Mahakal. आज की इस वीडियो में अपने पास है बेखौफ स्प्लेंडर प्लस की बड़ी बहन Super splendor. तो Bhaisahab आज अपन बात करेंगे कि ऐसी क्या खासियत है इस Super splendor में जो कि हमारी प्रसिद्ध अपनी बेखौफ स्प्लेंडर प्लस के अंदर नहीं मिलती। और जो कंपनी ने ये super लिख के रखा है, super वर्ड दिया है इस गाड़ी को, Super splendor को, तो ये उस super वर्ड के लिए खरी उतरती कि नहीं ये जो Super splendor है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि ऐसी क्या खासियत है इसके अंदर, यानी क्या looks है, क्या features है, क्या comfort और क्या performance है जो इसको super बनाती है। तो चलिए देखते हैं आज अपने इसी Super splendor का एक chota sa impression. हाँ तो Bhaisahab अब अगर अपन बात करें अपनी Super splendor के looks की, तो देखो looks के मामले में तो मेरे को ये गाड़ी कहीं से super नहीं लगी। जो कंपनी ने देखे रखा ना Super splendor, तो मेरे को तो Bhaisahab कहीं से इस गाड़ी के super लुक नहीं लगे। हाँ इसको देख के ना एकदम जो फैमिली वाली फीलिंग आती है ना, मतलब इसको देख के फैमिली याद आ जाती है। हाँ कि अपने घर परिवार में कोई गाड़ी लगती है ना तो इस गाड़ी को ले आओ मस्त, इधर उधर छोटे मोटे काम वाम में या किसी को लेना छोड़ना हो ना उसके लिए बढ़िया गाड़ी है। <laughs> मतलब क्योंकि ना इसके ज़्यादा looks बहुत ही ज़्यादा ऐसे अट्रैक्टिव है, यानी मतलब बहुत ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक है, नहीं बहुत ज़्यादा वो है, मतलब ठीक ठाक लुक एकदम नॉर्मल एवरेज मैं वो कहूँगा, मेरे को तो एकदम एवरेज looks लगे। और Bhaisahab इस गाड़ी को देख के ना मेरे को एकदम एक पर्टिकुलर जो घर परिवार में एक जन रहते हैं ना, एक भैया जी जो जो तीस पैंतालीस साल के हो गए हैं और बिना शादी घर पे पड़े हुए हैं और जो कमाई धमाई कर रहे हैं, मतलब कमा के ला रहे हैं, बस वैसे ही सेम टू सेम इस गाड़ी को मेरे को देख के वही फील आ रहा है। मतलब कंपनी ने गाड़ी बना के निकाल दी, अब वो तो क्या निकाल दी तो चलनी तो चलानी तो पड़ेगी, मतलब जैसे भैया ने अब पैदा हो गए हैं तो कमाना तो पड़ेगा, वैसे ही कंपनी ने गाड़ी निकाल दी तो बस वो चल रही है। मतलब ऐसी बुराई नहीं कर रहा हूँ मैं गाड़ी की, लेकिन इसके looks देख के ना एकदम ठीक है यार, मतलब जो मिल गया ना तो ठीक है उस हिसाब से, मतलब मुझे इतना कुछ पर्सनली इतना अच्छे नहीं लगे। हाँ लेकिन सब सबकी अपनी अपनी राय रहती है भैया, किसी को बहुत अच्छे लग सकते हैं और अपन बिल्कुल उसकी कदर करेंगे, उनको अच्छे लगते हैं तो बिल्कुल अच्छे लगेंगे। मैं तो मैं बस एक अपनी राय दे रहा हूँ कि मेरे को इसके looks है ना बड़े ठीक ठाक एवरेज लगे। बाकी अगर looks की बात करें तो अपन फ्रंट में चलो आपको इतना बड़ा इसका मास्क मिलेगा, जिसमें आपको इधर हीरो की बेजिंग मिलेगी, इधर क्रोम मिलेगा, इधर हेडलैम्प मिलेगा। और अगर साइड में चलें तो इधर आपको जो टैंक मिलेगा, टैंक पर Super splendor की बेजिंग मिलेगी। इधर नीचे चलें तो आपको इधर अपने इस कुछ पैनल मिलेंगे जिसपे हीरो और I three की बेजिंग मिलेगी और यहाँ पे हल्का सा एक और क्रोम, क्रोम मिलेगा। और अगर पीछे चलें अपन तो Bhaisahab इसमें आपको मिलेगा कुछ इस तरह की टेल लाइट। और इस टेल लाइट को देख के ना मेरे को डिप टॉप नहीं होंडा शाइन की याद आ रही, उसकी भी टेल लाइट ऐसी रहती है और उसकी ये थोड़ी और थोड़ी लंबी रहती है, लेकिन ऐसी दिखती है बिल्कुल होंडा शाइन की लाइट। और अगर मैं इसके looks की बात करूँ तो Bhaisahab एक बात तो माननी पड़ेगी, गाड़ी बहुत लंबी है यार। मतलब मैं, मल्ला जी और मेरे जैसे लोग तो हम चार जन आराम से बैठ के चले जाएँ, कोई दिक्कत नहीं आया और हमको, मतलब गाड़ी की लेंथ तो अच्छी खासी लंबी है। और looks की बात करें तो आपको कुछ इस तरीके के looks मिलते हैं, मतलब एकदम ठीक है, बढ़िया फैमिली के साथ तो बहुत बढ़िया लुक है मेरे लिए तो। मतलब अगर फैमिली में गाड़ी लानी हो रखनी हो ना कि छोटे मोटे काम हो उनके लिए उधर उधर, तो बस लेके आ जाओ और रख दो, बढ़िया है, ठीक है। हाँ बाकी ऐसा नहीं कि मतलब, मतलब ले दे के बाद मेरे को गाड़ी के looks एवरेज लगे। अब चलते हैं गाड़ी के अपन features के ऊपर।
हाँ तो भाई साहब, अब बात करें अपन इस Super splendor के features की, तो features में मिलेगा आपको कुछ इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जिसके अंदर आपको मिलेगा कुछ इस तरीके का स्पीडोमीटर, ये अपने गाड़ी की टोटल रीडिंग के लिए। इधर आपको अपने स्टैंड की लाइट मिलेगी, इंजन की लाइट मिलेगी, इधर अपने न्यूट्रल की लाइट मिलेगी, और इधर आपको मिलेगी अपने ये हाई बीम की लाइट मिलेगी। उसके ऊपर चलेंगे तो आपको मिलेगी अपने इंडिकेटर की लाइट। और बात करें तो इधर आपको मिलेगा अपना फ्यूल गेज।
और Bhaisahab बीच में इसमें एक अपडेट आया था जिसमें आपको इस तरह का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता था।
और अगर features की बात करें तो इधर आपको मिलेगा अपना ये पास, इधर अपने लाइट बंद चालू करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको। ये अपना हाई बीम लो बीम का हो गया, उसके बाद ये अपने इंडिकेटर का मिल गया, और ये हॉर्न हो गया, उसके बाद I C technology का स्विच मिल गया, इधर अपना सेल्फ मिल गया। और, और, और क्या बात करें और features की, तो वैसा भी अपनी गाड़ी बी एस सिक्स है तो इसके अंदर आपको मिलता है अपना फ्यूल इंजेक्टर, क्योंकि भैया वो तो कंपलसरी हो गया। और इसके अगर इंजन की फीचर्स की बात करें तो इसके अंदर आपको मिलता है अपना ये single cylinder air cooled engine, वो भी अपनी आई सी टेक्नोलॉजी के साथ, वही मतलब अपना ट्रैफिक में मिल जाए तो क्लच दबा के गाड़ी चालू करने वाला सिस्टम, गियर उतार के। और, और features की बात करें ना भाई साहब, तो इसके अंदर मिलेंगे आपको कुछ इस तरीके के अलॉयज और इस तरीके का हेलोजन हेडलैम्प। अब भाई साहब इसी Super splendor में अगर आप थोड़े और पैसे देके xtec वेरिएंट में जाते हैं, यानी इसके टॉप वेरिएंट में, तो उधर आपके मामले थोड़े अलग से हो जाएंगे। उसमें क्या हो जाए, इधर इस ऐसा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की जगह आपको उधर डिजिटल स्क्रीन मिल जाएगी, जिसके अंदर आपको अपना ब्लूटूथ कनेक्शन मिल जाएगा, मतलब अच्छी खासी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और उधर आपको मिल जाएगा अपना एक चार्जिंग सॉकेट। लेकिन वैसा अगर आप नॉर्मल एक Super splendor लेने जाते हैं तो आपको बिल्कुल यही मिलेगा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, यानी ऐसे यही features मिलेंगे। और अगर आप xtec में जाते हो, मतलब इसके टॉप वेरियंट में, तो उधर आपको एक और डिफरेंस आ जाएगा, उधर आपको मिलेगा अपना एलईडी हेडलैम्प। बस बाकी मतलब एक हेडलैम्प का फर्क आ जाएगा टॉप वेरिएंट में, ब्लूटूथ का फर्क आ जाएगा, स्क्रीन का फर्क आ जाएगा और चार्जिंग सॉकेट का फर्क आ जाएगा। तो बस यही इसके टॉप वेरिएंट और ये इस बेस वेरिएंट में फ़र्क है। और, और बात के क्या features में कुछ बता मल्ला जी क्या बस हो गया ना?
बस और क्या बता सकते हैं।
तो भाई साहब features में आपको मिलेगा यही सब जो कि अपनी Super splendor आपको ऑफर करती है। अब चलते हैं अपन इस Super splendor के performance और comfort के ऊपर कि वो कैसा आपको ऑफर करती है। बाकी भाई साहब features में आपको मैं एक बात और बता दूं, इसके अंदर आपको किक भी मिलती है। बाई चांस अपना अगर सेल्फ बैठ गया, यानी कुछ बैटरी बैठ गई, तो अपना किक भी एक ऑप्शन रहता है अपने गाड़ी चालू करने का। हाँ तो भाई साहब अब बात करें अपन इस Super splendor के comfort और performance की, तो comfort की अपन पहले बात कर लेते हैं। और comfort में अगर बात करें अपन इसके राइडिंग पोस्चर और सिटिंग पोस्चर की, यानी गाड़ी क्या कैसे कमांड देती है और अपने को क्या कैसी बैठक देती है। तो अगर मैं इसके कमांड की बात करूँ, यानी जब अपन बैठते हैं तो क्या कैसा फील आता है, तो भाई साहब इसके अंदर आप बैठोगे ना, उसके तो हैंडल में जब आप पकड़ते हो तो आपको एकदम आरामदायक वाला फील आएगा, मतलब आराम से गाड़ी चलाओ, अपनी होंडा जैसा नहीं एकदम अग्रेसिव पोस्चर की अब तो तू आजा सामने कौन आ रहा है, आजा रेस लगा रहे कहीं भी कर ले, मतलब एकदम आरामदायक आपको पोस्चर मिलेगा जिसके अंदर आप गाड़ी आराम से चलाइए। और अब बात करें इसकी सिटिंग पोस्चर की, यानी बैठक की, तो अगर बैठक की बात करूँ तो भाई साहब उसकी बैठक ठीक ठाक है, आपको मतलब जैसे मिलनी चाहिए वैसी मिलेगी। हाँ लेकिन इसकी पीठ में आपको हल्का सा झुकाव मिलेगा, तो जो कि आपको अगर आप लंबे रूट तक गाड़ी लेके जाते हो तो आपकी पीठ में हल्का सा दर्द दे सकता है। और अगर मैं इसकी सीट की बात करूँ तो सीट भी इसकी ठीक ठाक है, जो एवरेज गाड़ियों में मिलती है आपको सारी वैसी ही मिलेगी। हाँ लेकिन सीट थोड़ी इसकी लंबी है, ये बात कहने को लगती है कहने लायक, क्योंकि गाड़ी बहुत लंबी है।
और बात करें अपन इसके अब परफॉर्म comfort में ही comfort में इसके सस्पेंशन सेटअप की, तो बस आगे वाले जो सस्पेंशन रहते हैं ना, उससे तो आप भूल ही जाओ कि वो आपको कुछ ढचका बचाएगा, क्योंकि अगर कोई आप तेज़ स्पीड से निकालते हो, कोई बड़ा ढचका ढचका आता है ना, कटाक से आवाज़ आती है आगे वाले सस्पेंशन से, मतलब वो तो कुछ झेलता ही नहीं है, बस नाम का सस्पेंशन लगा कर रखा है कंपनी ने आगे। और अगर पीछे वाले की बात करो, हाँ पीछे वाले बिल्कुल कोशिश करता है कि वो ढचका आपको ना लगने दे, लेकिन वो भी ठीक ठाक ऑब्जर्व कर लेता है, लेकिन फिर भी अपन को ढचका लग जाता है। तो सस्पेंशन सेटअप मेरे को ठीक ठाक ही लगा, मतलब इतना कुछ खसन बढ़िया नहीं है कि ढचकों को ऑब्जर्व कर ले। अब बात करें इसके performance की, तो Bhaisahab performance में बात करें तो इसके अंदर आपको मिलता है अपना 125 सीसी का B S six single cylinder air cooled engine, जो कि Bhaisahab बता देता कि मैं 125 सीसी का, मतलब अपने 125 सीसी में अपनी नाक नहीं कटने देता ये इंजन बिल्कुल। अगर आप जब एक बार रेस खींच देते हो ना इस गाड़ी की, उसके बाद आप गियर लगाते जाओगे, आपको पता नहीं चलेगा कि आपने टॉप गियर कब लगा दिया और गाड़ी टॉप एंड पे कब पहुंच गई। मतलब इनर्शियल से लेकर टॉप एंड तक गाड़ी पहुंच जाती है, अपने को पता नहीं चलता, क्योंकि गाड़ी बस भगती जाती भगती जाती है। तो इसका इनर्शियल मतलब जो पिकअप है ना इस गाड़ी के अंदर, वो तो मानना पड़ेगा कि है। लेकिन इसका आप पिकअप कह रहा हूँ तो मतलब ये नहीं कि मैंने अभी तक 125 सीसी की जितनी गाड़ियाँ चली उनके अंदर सबसे बेहतरीन पिकअप इसके अंदर ही मिल गया ना Bhaisahab, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि आपको 125 सीसी का फील हो जाएगा कि आप 125 सीसी की गाड़ी चला रहे हो। क्योंकि इससे पहले मैं अपनी एक साइन 125 चला के रखी है, फोनेक्स 125 चला के रखी है, पल्सर 125 चला के रखी है। तो अगर मैं इन चारों इंजन में कंपेयर करूँ ना इसको मिला के, तो ये इंजन ना मेरे को उन सब में चौथे स्थान दूंगा, क्योंकि इसके अंदर इनर्शियल है, मतलब पिकअप है, लेकिन सबसे गजब का ही पिकअप मैं ये नहीं बोलूँगा, मतलब जो 125 सीसी के अंदर होना चाहिए ना पिकअप, वो है इसके अंदर। और Bhaisahab मैं इस इंजन की बात कर रहा हूँ ना, तो मैंने आपको बता ही दिया इसका इनर्शियल तो बहुत प्यारा, मतलब आप टॉप एंड तक कब पहुंच जाओगे पता नहीं चलेगा। तो इसका इनर्शियल और मिड ठीक ठाक है, लेकिन टॉप एंड में इसका कुछ खास मजे नहीं आते, क्योंकि टॉप एंड में अगर आपने एक बार हल्का सा एक्सीलेटर छोड़ दिया ना, तो आपको गियर डाउन करके ही गाड़ी भगानी पड़ेगी, क्योंकि फिर वो इंजन है ना इतना लोड नहीं लेता है। तो इसका टॉप एंड एकदम ठीक ठाक है और इनर्शियल सबसे बेहतरीन है और मिड भी ठीक ठाक है। सबसे ज़्यादा इसको मजे आएंगे आपको इनर्शियल खींचने में। और अब बात करें Bhaisahab इस गाड़ी की जो मेरे को सबसे बड़ी खामी लगी, वो है Bhaisahab इस गाड़ी का गियरिंग रेशियो। एक तो इस गाड़ी के अंदर पिकअप है लेकिन टॉर्क नाम की चीज़ नहीं है, वो मैं बताता हूँ कैसे। जैसे कि अगर आपने गाड़ी को कहीं लोड लेकर रखा, अगर सीधी सरफेस मतलब प्लेन रास्ते पे भी एकदम सीधे खड़े पे, और अगर आपने गाड़ी दूसरे गियर में उठा के गाड़ी चलाने की कोशिश करी तो गाड़ी फटाक से बंद हो जाएगी, मतलब वो लेकिन भैया मेरे अंदर जान ही नहीं है। और अगर आपने प्लेन रास्ते पे अगर दूसरे गियर पे गाड़ी चलाने की कोशिश करी ना, तो चलो एक कभी एक दो बार किस्मत से गाड़ी हल्की से आगे जाके चल जाएगी, लेकिन अगर आप हर बार ट्राई करोगे ना कि मैं दूसरे तीसरे गियर में गाड़ी उठा के चलाऊँ, तो Bhaisahab वो नहीं चलने वाली। मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि यही हीरो की इसी कंपनी की गाड़ी पैशन है जो को मैं अपने पास है, जिसको मैं चौथे गियर में उठा के भी चला देता हूँ, तो वो थोड़ी हिजिकेट करती है, मतलब भब भब करती है, लेकिन वो चल जाती है। मैं भी टी वी एस को भी उठाता हूँ वो भी चल जाती है, लेकिन ये गाड़ी तो अगर मैं तीसरे तीसरा तो थोड़ा दूसरा गियर में भी उठाने की कोशिश करूँ ना, तो भी इतना संघर्ष करेगी और उसके बाद नहीं होगी। वो तो 10 में से एक बार किसी बार चालू हो जाए तो हो जाए। तो मतलब इस गाड़ी के अंदर जान तो मतलब इस गाड़ी के इंजन जान पावर तो बिल्कुल भी नहीं है कि आप अगर आप सोचो बहुत अच्छा लोड लेके इस गाड़ी के ले जाओ तो आप Bhaisahab भूल जाओ, क्योंकि गाड़ी लोड ले जाने लायक तो नहीं लगी मेरे को। क्योंकि अगर आप इसमें थोड़ा सा भी लोड लेके अगर चढ़ान पे भी चढ़ते हो ना, तो अगर आपने इसको पहले गियर में नहीं उठाई गाड़ी, क्योंकि पहले गियर में ही उठेगी गाड़ी। अगर आपने दूसरे दूसरे गियर में उठाने की कोशिश करी ना तो गाड़ी फटाक से बंद हो। अगर मैं थोड़ी सी चढ़ाई की बात कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा चढ़ाई भी नहीं कर रहा हूँ, अगर आप तो सीधे सरफेस पे अगर दूसरे गियर में उठा दो ना तो नहीं उठेगी गाड़ी। एक तो ये मेरे को इसकी खामी लगी और दूसरी ये लगी कि इस गाड़ी के जो एक तो जो गियर रेशियो है, मतलब पैटर्न है, पहला नीचे और दूसरा ऊपर, तो जो इसको जब न्यूट्रल करने जाते हो तो Bhaisahab पहले बात तो गाड़ी न्यूट्रल नहीं होती, इसके अंदर आप हल्का ऊपर नीचे करते रहोगे जब जाके न्यूट्रल होगी। और तीसरी बात ये कि इसको आप जब गियर लगाते हो ना तो Bhaisahab इसके अंदर इतना प्रेशर से लगाना पड़ता है ना गियर कि आपको अपने पाँव पर सोचने में आ जाएगा भैया यार मैं गियर गियर ही लगा रहा हूँ कि किक दे रहा हूँ, क्योंकि इतना हार्ड लगते हैं ना इसके गियर। तो मेरे को इसका ट्रांसमिशन सिस्टम तो बिल्कुल समझ में नहीं आया क्या है, मतलब एकदम खतरनाक बेकार बकवास कहूँगा मैं इस गाड़ी को। मेरे को इस गाड़ी की यही सबसे खतरनाक खतरनाक है, सबसे बकवास चीज़ लगी। इनर्शियल है गाड़ी के अंदर, पिकअप है, लेकिन जो ये चीज़ इसके अंदर है ना ये बड़ी दिमाग ख़राब करती है इसकी गियर रेशियो। पहली बात तो कोई ना चढ़ान है, मतलब लोड नाम लोड लेने के नाम की चीज़ नहीं इस गाड़ी के अंदर, और उसके बाद गियर भी नहीं लगते, तो ये मेरे को इस गाड़ी की बहुत खामी लगी। तो Bhaisahab यही एक थोड़ा अनुभव था अपना इस Super splendor 125 के साथ जो मैंने आपको अपने साथ बता दिया। अगर आप अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो, अगर आपकी थोड़ी भी काम की हो, तो आप अपने चैनल को लाइक शेयर कमेंट शेयर करें। और अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हो तो आपका इतना महत्वपूर्ण समय देने के लिए धन्यवाद। और Bhaisahab अपने ऐसे और बहुत सारे वीडियो बना के रखे हैं गाड़ियों के, कारों, बाइकों के ऊपर डायरेक्ट सोचन भी करके रखिए, आप जाइए देखिए और अपने चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट शेयर करें। जब तक ले Bhaisahab Jai Shri Mahakal.